नमस्कार घमासान हेल्थ में आपका स्वागत है आया हजम आपको बताते हैं कि पालक का सुप कैसे बनाया जाता है पालक का सुप बनाने के लिए एक किलो पीली मूंग डाल लीजिए आधा कप पारिक कटी हुई पालक एक छोटी चम्मच कौन फ्लावर आधा कप दूद, नमक स्वाद अनुसर और काली में चादा चमच पालक का सुप बनाने के लिए सबसे पहले दाल को भिगो ले और निथार कर अलग कर ले उसके बाद एक प्रेशर कुकर में पीली मूंग डाल को पकाए पकाने के बाद इसे अच्छे से फेट ले एक कटोरी में कॉन फ्लावर और दूद को अच्छी तरह से मिलाकर एक तरह फ्लक लीजिए उसमें पालक, कॉन फ्लावर, दूद का मिश्रन, नमक और काली मिर्श का पाउडर डालिए अच्छी तरह से मिलाइए और लगातर हिलाते हुए धीनी आज पर पकाए और इसके बाद करम करम परोसे नमस्कार दोस्तो अगर आपने अभी तक हमें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साइड में बैल आइकन को जरूर दबाएं जिससे घमासान से जोड़ी हर ताजा अपडेट्स आप तक सबसे पहले पहुँचे